हेलो एवरीवन, मैं हूं CMA S.S. Pani। आज हम डिस्कस करेंगे डिस्काउंट का ऊपर GST इम्प्लीकेशन क्या है। क्या डिस्काउंट का ऊपर GST लगेगा, अगर नहीं लगेगा तो क्या कंडीशन है। नॉर्मली हम दो टाइम पे डिस्काउंट देते हैं। कुछ discount at the time of supply देते हैं, जब सप्लाई करते हैं वो टाइम में देते हैं। कुछ डिस्काउंट सप्लाई करने का बाद देते हैं, post supply discount देते हैं। दोनों सिनेरियो में GST का इम्प्लीकेशन क्या है। पहले जो डिस्काउंट हम at the time of supply देते हैं, सप्लाई करने का टाइम में देते हैं। अगर जो भी डिस्काउंट हम सप्लाई का टाइम देते हैं, अगर वो डिस्काउंट हम इनवॉइस में मेंशन करते हैं तो उसका ऊपर GST नहीं लगेगा। तो डिस्काउंट जो at the time of supply देते हैं, अगर इनवॉइस में मेंशन करते हैं तो उसका ऊपर GST नहीं लगेगा। अगर एक एग्जांपल हम लेते हैं, से कोई सप्लायर एक वन लाख का बिल रेज किया, उसमें से वो टेन परसेंट से quantity discount दिया, टेन थाउजेंड रुपीज़ दिया। ये केस में टेन थाउजेंड रुपीज़ का ऊपर डिस्काउंट का ऊपर GST नहीं लगेगा। वो जो वैल्यू है वन लाख उसमें से ये कम हो जाएगा टेन थाउजेंड, नाइन्टी थाउजेंड का ऊपर GST लगेगा। तो कोई भी डिस्काउंट जो हम सप्लाई का टाइम में देते हैं, अगर वो इनवॉइस में हम मेंशन करते हैं तो उसका ऊपर डिस्काउंट सॉरी GST नहीं लगेगा। Post supply discount, supply करने का बाद जो डिस्काउंट देते हैं उसका ऊपर क्या इम्प्लीकेशन है। कुछ ऐसे डिस्काउंट है जो टाइम ऑफ सप्लाई में हमको पता नहीं चलेगा, at the time of supply पता नहीं चलता है डिस्काउंट देना पड़ेगा या नहीं देना पड़ेगा। से एक एग्जांपल लेते हैं हम। अगर कोई सप्लायर कोई volume discount देता है कस्टमर को विथ ए कंडीशन, अगर कस्टमर एक महीने में से एक्स क्वांटिटी पिकअप करेगा तब जाके volume discount मिलेगा, से at the rate of ten percent. ये जब सप्लाई करता है सप्लायर, सप्लाई टाइम में ये पता नहीं चलेगा ये कस्टमर वो अचीव कर पाएगा नहीं कर पाएगा, ये ए, एक महीने का बाद ही पता चलेगा अचीव किया या नहीं किया, वो बेसिस पे डिस्काउंट देना पड़ेगा। तो कुछ डिस्काउंट ऐसा होता है सप्लाई का टाइम में पता नहीं चलता है, post supply देना पड़ता है, वो कंडीशन फुलफिल करने का बाद देना पड़ता है। तो ये केस में GST इम्प्लीकेशन क्या होगा? क्या ये केस में भी GST post supply supply का ऊपर नहीं लगेगा? post supply जो भी डिस्काउंट देंगे उसका ऊपर GST नहीं लगेगा? यस, post supply discount का ऊपर भी GST नहीं लगेगा अगर दो कंडीशन फुलफिल होता है। पहला कंडीशन है सप्लायर और रिसिपिएंट, सप्लायर एंड रिसिपिएंट का बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए at the time of supply. जब सप्लाई कर रहा है सप्लायर वो टाइम में एग्रीमेंट होना चाहिए सप्लायर और रिसिपिएंट एंड रिसिपिएंट का बीच में, कस्टमर का बीच में क्या डिस्काउंट बाद में मिलेगा उसका बारे में एग्रीमेंट होना चाहिए।
दूसरा कंडीशन, discount का ऊपर जो भी GST आएगा, चार्ज करेगा सप्लायर, उसका ऊपर आईटीसी रिसिपिएंट को रिवर्स करना पड़ेगा। कस्टमर को आईटीसी रिवर्स करना पड़ेगा GST जो आएगा discount का ऊपर। तो अगर ये दो कंडीशन फुलफिल हो जाता है तो वो केस में post supply केस में भी जी ये discount का ऊपर GST नहीं लगेगा। एक एग्जांपल लेते हैं, से आर जब सप्लाई करता है सप्लायर एक लाख का एक बिल दिया, उसमें GST रेट से प्रोडक्ट का टेन परसेंट है अज्यूम करते हैं, तो वन लाख टेन थाउजेंड का बिल सप्लायर कस्टमर को दिया, ten thousand GST, one one lakh value of the material. तो ये केस में रिसिपिएंट टेन थाउजेंड का आईटीसी ले लेगा जब मटेरियल रिसीव करेगा। बाद में वन वन मंथ का बाद पता चलता है सप्लायर को मेरा कस्टमर मेरा कंडीशन फुलफिल कर दिया, उसको टेन परसेंट volume discount देना है। ये केस में तो सप्लायर एक क्रेडिट नोट अगर देता है, टेन परसेंट का क्रेडिट नोट देता है, वन लाख का टेन परसेंट से ten thousand, GST one thousand at the rate of ten percent one thousand, तो इलेवन थाउजेंड का एक GST सॉरी एक क्रेडिट नोट देता है कस्टमर को, इसमें उसमें discount है ten thousand, GST and discount one thousand. तो ये केस में रिसिपिएंट को, कस्टमर को one thousand rupees ITC reverse करना पड़ेगा। अगर आईटीसी रिवर्स करता है कस्टमर, वो केस में GST का बेनिफिट सप्लायर को मिलेगा। कैसे? अगर जो भी डिस, discount का ऊपर जितना भी GST है, जो क्रेडिट नोट इशू किया है सप्लायर, और उसमें जितना भी GST है वो GST अमाउंट आउटवर्ड सब आउटवर्ड जो टैक्स लाइबिलिटी आएगा सप्लायर का, उसमें से माइनस करके वो GST पेमेंट कर सकता है। तो इनडायरेक्टली discount का ऊपर GST नहीं लगेगा। अगर ये दो कंडीशन फुलफिल होता है तब discount का ऊपर GST नहीं लगेगा। पहला कंडीशन, सप्लाई का टाइम में सप्लायर एंड रिसिपिएंट का बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए, बाद में क्या discount दिया जाएगा। सेकंड कंडीशन, discount का ऊपर जो GST है, जो रिसिपिएंट है वो रिवर्स करता है। ये दोनों कंडीशन फुलफिल हो गया तो discount का ऊपर GST नहीं लगेगा, even in case of post supply. Cash discount का केस में क्या होगा? Cash discount normally early payment के लिए दिया जाता है, तो Cash discount वैल्यू में नहीं आता है, तो Cash discount का ऊपर कोई GST का इम्प्लीकेशन नहीं है। नॉर्मल एक क्रेडिट नोट देना पड़ेगा सप्लायर को, कस्टमर को। Supplier in case of cash discount, supplier एक नॉर्मल क्रेडिट नोट देगा, GST का कोई इम्प्लीकेशन नहीं है ये कस्टमर को for cash discount. Thank you. अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।